चलिए। पहले सवाल पढ़ लेते हैं फिर कर लेते हैं। कहता है mister X has occupied three house, तीन घर है फॉर हिज रेजिडेंस, यानी क्वेश्चन में ये बोलता है तीन घर रखूंगा अपने रेजिडेंस के लिए। कहता है for the purpose of two house given below, दो घर तो दिया जा रहा है। Financial detail third house not available, sir तीसरे घर का हमें अवेलेबल नहीं है, यानी तीसरे घर का क्या है नहीं है पता, हमें कुछ भी नहीं पता। यानी इसके पास तीन घर है और तीनों घर को ये सेल्फ ऑक्यूपाइड ले रहा है, यानी हम हाउस नंबर जिसका पता नहीं है ना उसको हम जीरो मान लेंगे, सब कुछ ही जीरो मान लेंगे, जब कुछ नहीं पता तो जीरो मान लिया जाएगा। आगे कहता है सर इसका स्टैंडर्ड रेंट दे रहे हैं, म्युनिसिपल वैल्यूएशन दे रहे हैं, फेयर रेंट दे रहे हैं, म्युनिसिपल पेड दे रहे हैं, इंश्योरेंस प्रीमियम पेड दे रहे हैं, यानी जो जानकारी चाहिए वो गिवन है। और हम साथ के साथ बता रहे हैं बोरोइंग साठ हजार रुपए का उधार पैसा लिया है per annum construction of house number, और डेट ऑफ बोरोइंग सत्रह का था, डेट ऑफ रीपेमेंट लोन तीस जून का था। House first is constructed by mister X with the own fund, इसने अपना पहला घर तो खुद ही बनाया है, दूसरा घर लोन पे लेके। Construction both house completed सितंबर दो हज़ार अठारह, और दो हज़ार अठारह में घर भी बन चुका है। सर तीन घर फिर से हो गए, कैसे करेंगे इसका सॉल्यूशन? बाकी एग्जामिनर ने सिर्फ आपको कंफ्यूज किया इसके अंदर, क्या कंफ्यूज किया सर? तीसरे घर का डिटेल दे देते तो आसानी हो जाती ज्यादा। चलिए हम एक बार तीनों घर को लेट आउट मान लेंगे, तीनों घर को लेट आउट मान लिया जाए। अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे यही है सर, एक घर का तो जिसका डिटेल है वो तो मान लेंगे, तीसरे का पता नहीं तो लेट आउट में भी जीरो मान के खत्म करेंगे। जब डिटेल ही नहीं दिया एग्जामिनर ने तो एग्जामिनर की गलती है भाई। एच वन, एच टू जो गिवन है और एच थ्री तीसरा। सबसे पहले हमें दे रखा है सीधा एम वी दे रखा है सर, एम वी कितना है अड़तीस हजार और सर साठ हजार, ये जीरो है। फेयर रेंट है क्या क्वेश्चन में? बिल्कुल है। फेयर रेंट कितने का है? कितने का सर? पैंतालीस हजार, पैंसठ हजार, जीरो, नहीं पता। सर एस आर ले लेते हैं, एस आर दे रखा है बिल्कुल।
चौंतीस हजार, पचास हजार जीरो। हमने कहा सबसे पहले जीरो तो नहीं होगा, इसे डैश डाल देते हैं यार। हमने कहा एक्सपेक्टेड रेंट, तीनों को लेट आउट मान रहे हैं, इसको भी लेट आउट, इसको भी लेट आउट, इसको भी लेट आउट, थोड़ा जल्दी हो जाएगा। तो इन दोनों में से हायर पैंतालीस तो ये आ गया, इन दोनों में से हायर और लोअर सर ये तो जीरो ही रहा। यही क्या बन जाएगा, जी ए बी थर्टी फोर और पचास हजार माइनस में क्या करें, M T. Sir M T दे रखा है, म्युनिसिपल टैक्स पेड चार हजार और, तो हमने चार हजार और सात हजार, ये तो जीरो है। ये माइनस करने के बाद हमें रिजल्ट आएगा एन ए वी, तो चौंतीस तीस हजार। और सर ये दस नंबर में सवाल आया हुआ है, ऐसा मत समझना सर ऐसे ही प्रैक्टिस कर रहे हैं हम, एग्जाम वाले सवाल करेंगे अब सारे। इसके बाद सर माइनस ट्वेंटी फोर, अब कुछ बच्चों का सवाल हो सकता है सर इसका क्या करना है, इसको तो यूज कर लिया, यूज कर लिया, यूज कर लिया, यूज कर लिया, इसका क्या करें, कुछ नहीं करना, इंश्योरेंस प्रीमियम पेड वगैरह हो, अननेसेसरी के कुछ भी खर्चे गिवन हो, उन सभी के बदले ट्वेंटी फोर ए मिलता तो है हमें। तो सर ये बारह हजार, तिरतालीस हजार का तीस परसेंट निकालिए, फोर्टी थ्री का थर्टी परसेंट फटाफट निकालिए कैलकुलेटर पे, बारह हजार, ये क्या इसका तीस परसेंट, ठीक है, इसका अच्छा इसका नौ हजार होगा, इसका सर नौ हजार होगा और ये जीरो है। ऐसे ही माइनस क्या करेंगे सर, ट्वेंटी फोर बी। अब ट्वेंटी फोर बी के लिए इंटरेस्ट का कैलकुलेशन सिर्फ घर दो बनाया है इसने। तो चलिए सर सबसे मेन काम जो हमने लास्ट क्लास में सीखा था उसका काम करने का टाइम आ गया है। ये हमारा लाइन है और जो लोन लिया है ना वो लोन लिया है हमने एक जून सत्रह को, एक जून यानी सर एक छः दो हजार सत्रह। कहता है रीपेमेंट लोन तीस जून दो हजार बीस को किया है, तीस छः दो हजार बीस को। इस तारीख पे मेरे पास कोई कर्जा ही नहीं था, कर्जा खत्म इस तारीख पे, इस तारीख पे कर्जा लिया और इस तारीख पे लोन का रीपेमेंट हो गया। अब घर कहता है दोनों घर बन के तैयार हुआ सितंबर अठारह में, यानी सितंबर अठारह की बात करें तो ये वाला साल खत्म हो जाएगा हमारा इकतीस तीन अठारह में।
ये वाला साल खत्म हो गया यहाँ पे इकतीस तीन अठारह में। उसके बाद सर हमारा नया साल स्टार्ट होगा एक चार अठारह, और ये साल खत्म होगा हमारा इकतीस तीन, यानी इस साल के अंदर हमारा घर बनके सर तैयार हो गया। इस साल में हमारा घर बनके तैयार हो गया, ये वाला साल है। तो इस साल में तो मैंने जब income tax रिटर्न फाइल किया होगा उसका बेनिफिट तो ले चुका हूंगा मैं, क्योंकि उस साल मैंने ऐसे थोड़ी बोला होगा कि मेरा घर, भले ही बोला गया क्वेश्चन में कि 30 सितंबर यानी कहीं बीच में बना है, सर कहीं भी बना हो, रिटर्न जब आपने फाइल किया होगा तो इस साल का बेनिफिट ले लिया होगा। तो पीसीपी तो इससे पहले वाला है। तो प्री कंस्ट्रक्शन अगर पीरियड में पूछूं, प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड, तो यहां से लेके यहां तक जो कि कितने महीने बनते हैं सर? 10 महीने। कितने महीने काउंट करिए, जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, कितने महीने हो गए? 10 महीने। इस 10 महीने का बेनिफिट मुझे 18 से कहां तक बेनिफिट मिल सकता है यह भी मैं आपको बता दूं सर। इसका बेनिफिट मिल सकता है हमें आगे तक, मैं यहां लिख रहा हूं कहां तक मिल सकता है, 18 19, 19 20, 20 21, 21 22 और 22। इवन दो मेरे पास इंटरेस्ट जो है रीपेमेंट लोन का 20 में हो गया, लेकिन फिर भी हम 20 21 और 21 22 के अंदर जो 5 साल है वहां पे 5% लेंगे। डेट वगैरह देख लेना, वो आ, गलत लिख दिया मैंने, 20 19 20 के 20 21 और 21 22 और 22 23, ठीक है। तो सर पीसीपी का ब्याज अगर निकालना हो तो कैसे निकालेंगे सर? 60,000 गुना में 8 बटे में 100, और कितने महीने के लिए? 10 बटे में 12, और कितने महीने जाएगा? 5। सर क्या आता है इसका रिजल्ट? कितने सर? ये 800 आ गया प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड। हमें सवाल सॉल्व करके दिखाना है असेसमेंट ईयर 21-22। देखो असेसमेंट ईयर 21-22 का मतलब होता है कि आपको 1-3 या 1-4 2021-22 है तो 20 से लेके 31-3-2021 तक, यानी 20 और 21 का बनाना है, और हमने लोन का रीपेमेंट 20 में ही कर दिया है। इसका मतलब अगर मैं करंट ईयर का जिस साल का मैं लोन बना रहा हूं इंटरेस्ट, वो ये वाला साल है मान लो, और लोन इस डेट पे, क्या मुझे बताइए 1/4 पे मेरे पास 2019 में मेरे पास लोन, 1/4/2020 में मेरे पास लोन है या नहीं है, मुझे बता दीजिए।
है लोन। लेकिन क्वेश्चन ने साफ साफ कहा है कि हमने इसका रीपेड कब कर दिया, कब कर दिया, तीस छह दो हजार। क्या इस डेट के बाद मेरे पास लोन है? तो करंट ईयर में मैं सिर्फ यहाँ से यहाँ तक का ब्याज ही निकालूँगा, और यहाँ से यहाँ तक का ब्याज कितने महीने हो जाता है, अप्रैल, मई और जून, पूरा तीन महीने। तो तीन महीने का ब्याज निकलेगा सर किस पे, साठ हजार पे, इंटू में three by twelve into eight by, बताइए क्या आता है, कितने सर, ये आ गया बारह सौ। तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर बी जो मिलेगा डिडक्शन के लिए, ट्वेंटी फोर बी जो डिडक्शन के लिए मिलेगा सर, इस वाले पहले वाले लाइन में तो है ही नहीं, दूसरे घर के लिए लिया गया था तो क्या होगा आठ सौ और प्लस बारह सौ कितने होंगे, और तीसरे घर का पता नहीं। ये हो गया हमारा, सभी को लेट आउट मान लिया, यहाँ माइनस कर दें तो सर ये कितना आएगा, ये कितना आ जाएगा बताओ, क्या अठारह से अठारह से उन्नीस का, अब बच्चों का कहना है कि सर अठारह से उन्नीस का रिटर्न फाइल हो गया तब ले लिया होगा, हमें तो बीस और इक्कीस का बताना है। नहीं, अब देखो यहाँ पे ईयर क्या आता है सर, मैंने बताया ना अठारह से उन्नीस रिटर्न फाइल हो गया, ले लिया होगा, उन्नीस से बीस रिटर्न फाइल करके ले लिया होगा, बीस इक्कीस का हम कर रहे हैं तो बीस इक्कीस का रिटर्न अब फाइल कर रहे हैं तो ले लेंगे। जब इक्कीस बाईस आएगा तो सिर्फ और सिर्फ आठ सौ का ही बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि करंट ईयर वाला इंटरेस्ट मिलने वाला है नहीं, क्योंकि वो हमारा पेमेंट हो चुका है। समझे बात आप? तो चलिए सर इसको माइनस करके बताइए क्या आता है, ये तो जीरो ही है, क्या है अट्ठाईस एक सौ, पॉजिटिव पॉजिटिव दोनों आ गया। अब सवाल है कि एक बार हम तीनों को अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड माने, चलिए मैं थोड़ा यहीं करके दिखाता हूं। अगर मैं तीनों में सेल्फ ऑक्यूपाइड मान लूँ, इन केस तीनों घर सेल्फ ऑक्यूपाइड हो, तो सर एच वन की इनकम पता है कितनी आएगी, जीरो। सर एच टू की इनकम कितनी आएगी सर, दो हजार माइनस का, और एच थ्री का इनकम क्या आएगा, जीरो। पहले तो ये आप एग्री करते हैं या नहीं करते, सेल्फ ऑक्यूपाइड डायरेक्ट निकाल लिया मैंने तीनों घर को सेल्फ ऑक्यूपाइड। यही कह रहा था थोड़ा सा इजी प्रोसेस हो जाता है कि हम पहले पूरा लिख लें, भैया पूरा लेट आउट मान लिया, फिर सेल्फ ऑक्यूपाइड, उसके बाद क्या करना है सबके इनकम जोड़ जोड़ के कॉम्बिनेशन में बताना है, हमें ज्यादा लाइनें खींचनी नहीं पड़ेगा। अब हमें क्या करना है सर, एक बार इन दोनों को सेल्फ ऑक्यूपाइड, इसको लेट आउट, एक बार इन दोनों को सेल्फ ऑक्यूपाइड, इसको लेट आउट, एक बार इन दोनों को सेल्फ ऑक्यूपाइड, इसको लेट आउट, जो कॉम्बिनेशन पहले बनाया था वो बनाएँगे। तो चलिए सर यहीं बनाने की कोशिश करते हैं और थोड़ा सा स्मॉल करते हैं इसको।
ध्यान दीजिए, ये तो हो गया ये when all house let out self occupied. अब देखिए हम क्या करें, एच वन ले लें और एच टू को ले लें क्या एसओ, और एच थ्री को ले लें क्या let out. Sir ऐसे सिचुएशन में क्या आएगा, एच वन एच टू, तो ये दोनों जोड़ के आएगा माइनस, और एच थ्री क्या आएगा जीरो, that is answer. पहले का देखिए, दूसरा सिचुएशन क्या बन सकता है sir, H two plus H three SO मान लो और प्लस एच वन को मान लो एलओ। सर एच टू और एच थ्री एसओ मानोगे तो एच टू और एच थ्री तो कितना आएगा दो हजार, और प्लस आपने क्या करा एच वन को let out मान लिया, तो एच वन को अगर आप let out मानते हैं तो कितना आ जाएगा, है एच वन देखो इक्कीस हजार, let out होगा तो इक्कीस आएगा ना। ऐसे सिचुएशन में आंसर क्या आता है, पॉजिटिव का उन्नीस हजार। सेम सिचुएशन नंबर थ्री मान लेते हैं, कुछ बच्चों को अगर नहीं दिख रहा तो ऊपर कर देते हैं। सेम सिचुएशन नंबर थ्री क्या होगा, एच वन को और प्लस एच थ्री को एसओ मान लेते हैं और प्लस एच टू को क्या मान ले, एलओ। एच वन और थ्री सेल्फ ऑक्यूपाइड, वन और थ्री सेल्फ ऑक्यूपाइड मतलब जीरो, और एच टू को आपने माना तो अट्ठाईस हजार, अट्ठाईस हजार एक सौ, that is आपका आंसर आ गया अट्ठाईस हजार। तो सर कौन से वाला ऑप्शन बेस्ट है, वन टू या थ्री? तो जवाब है सर हमारा फर्स्ट ऑप्शन बेस्ट माना जाएगा। सर क्यों फर्स्ट ऑप्शन क्यों बेस्ट माना जाएगा? इसलिए क्योंकि सबसे कम है तो हमारा आंसर ये वाला ठीक माना जाएगा। कौन सा सर? ये आंसर हमारा ठीक है। समझ में आया आपको बात? यहाँ पे अजम्पशन देंगे नोट के हाउस नंबर थ्री का डिटेल अवेलेबल नहीं है, इसलिए ऑल थिंग जीरो मान के हमने कर लिया। देखिए कोई दिक्कत? इसी को मैं कह रहा था कि पिछले वाले सवाल को भी ऐसे करता ना, तो देखो सेल्फ ऑक्यूपाइड वाला तो हम फटाफट से निकाल लेते हैं इंटरेस्ट इंटरेस्ट नेगेटिव करके, let out वाला एक बार मेहनत होता फिर ये लाइन खींचते तो जल्दी हो जाता। अगर मैं इसको फिर से तीन कॉलम में करूं तो ये फिर से एक और पेज पे जाएगा, एक और टेबल बनना है, फिर उसके बाद एक और टेबल बनेगा तो सॉल्व होगा। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कैसे करना चाहते हैं। सर एच टू दो हज़ार कैसे आया, एच टू दो हज़ार कैसे आया बच्चों को डाउट है। एच टू दो हज़ार जो आया मैं ब्रैकेट में लिख रहा हूं सर, आठ सौ रुपये प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड्स का ब्याज और बारह सौ रुपए करंट ईयर का ब्याज। टोटल ब्याज जो माइनस करना अलाउड है वो है हमारा ये, जो कि हमारा इस वाले घर के लिए मिलेगा सिर्फ, क्योंकि वन के लिए है नहीं, टू के लिए है नहीं। क्लियर?